जो कॉमेडी स्केचेस है उसने उसको भी आपने पोस्ट करके देखा, podcast भी पोस्ट करके देखा, तो रेवेन्यू किसमें ज़्यादा बनता है? तो आपका भी बिजनेस मॉडल क्या है, कैसे कर रहे हो आप लोग कंटेंट क्रिएशन के थ्रू? चालू करें। Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों आज जो हमारे स्पेशल गेस्ट है, एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन बंदे हैं। और ये जो तीन बंदे हैं काफ़ी कमाल के बंदे हैं, क्योंकि इनको यूट्यूब में लगभग हो गए हैं आठ साल और आठ साल से कंटेंट बना रहे हैं और साथ ही साथ काफ़ी धमाल भी मचाया है, क्योंकि इनको आपने फैन फेस्ट पे भी देखा होगा, फैन फेस्ट के स्टेज पे भी, जो हर एक क्रिएटर का एक सपना होता है। तो आज हमारे साथ है रियल हिट के को फाउंडर्स पीयूष भाई, शुभम भाई और दीपक भाई। भाई स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत शुक्रिया
बहुत बहुत शुक्रिया भाई,
बहुत
भाई,
बहुत
बहुत शुक्रिया
बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया।
भाई, बहुत मज़ा आ रहा है आपके साथ बैठ के यहाँ पे बातें करके।
आपने आपने हमारा interview लिया भाई, ले रहे हो भाई, मजा आ रहा है आपके साथ बैठे हैं।
ऐसा interview में बोलने के लिए नहीं, मैं ऑनेस्टली बता दूं कि मैं आप लोगों को 2017 से मैं देखते आ रहा हूं और आप लोगों की जो जर्नी है मैं उसका विटनेस हूं, मैं देखते आ रहा हूं। एंड मैं काफ़ी टाइम से रीच आउट कर रहा था शुभम भाई को कि
हाँ जी, हमारी
हाँ
भाई अपन वीडियो करते हैं।
काफ़ी टाइम से बात हो रही।
हाँ।
ऑलमोस्ट एक साल हो गया रहेगा, एक साल हो गया रहेगा
साल तो हो गया।
हाँ, तो अब आज दबोच ही लिया आपने हमें पूरा।
दबोच लिया भाई।
<laughs>
चलिए शुरू आपसे ही करते हैं भाई। देखो एक जन कोई कर रहा है, इंडिविजुअल कोई क्रिएटर है तो उसके लिए ईजी होता है, लेकिन एक साथ में तीन लोग सिंक्रोनाइज कैसे करते हो आप लोग?
हाँ। भाई ये ना सिंक्रोनाइजेशन ना हमारी, सच बताऊं तो आपको तीसरी क्लास से स्कूल में बनती हुई आई है और ये और अच्छी होती गई है टाइम के साथ। मतलब हमें आपस में काम करने में कभी ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई कि ये नहीं हो पा रहा है या वो नहीं हो पा रहा। एक दूसरे की चीज़ें पता है तो बहुत अच्छे से काम निकल जाता है।
बराबर।
और इतना टाइम हो गया एक दूसरे की हर चीज़ पता है हमें।
नहीं तो इतने टाइम हो गए तो ऐसा नहीं कि हमेशा बनता ही होगा, कभी मनमुटाव भी होते होंगे।
भाई वो पता क्या होता है, जैसे हल्की तू तू मैं मैं हो जाती है, बट अपने को पता है कि यार अब बचपन के यार हैं और वो जो बॉन्ड है ना वो बना हुआ है। अगर तू तू मैं मैं हो भी गई तो वो एक मस्ती मजाक में फिर आगे टाइम से वो निकल जाती है, भूल जाते हैं, फिर काम चालू हो जाता है, ऐसा रहता है।
वो भाई घर नहीं जाती, वो फिर हम बात करके ना एक दूसरे के ऊपर ही निकाल लेते हैं कुछ ना कुछ बोल के। तो इसमें कुछ वो है ही नहीं कि मतलब हमारे मन में ऐसा कुछ आता है या मनमुटाव कुछ खिंच जाता है, ऐसा कुछ ऐसा कुछ कभी हुआ ही नहीं आज तक।
जैसे कि मैं आप लोगों को देखते आ रहा हूँ, आप लोग पहले स्केचेस बनाते थे, बहुत ही फनी होते थे, एंड मैं इसलिए देखते आ रहा था कि मैं भी शुरुआत जब मैंने करी थी तो फनी वीडियो से करी थी, बट फिर धीरे धीरे मैंने और भी चैनल्स पे काम किया तो जो चैनल अच्छा ग्रो हुआ, अच्छे पैसे जहाँ से आ रहे थे, फिर मैंने उसको ही कंटिन्यू कर लिया।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो आप लोगों का क्या रीज़न था कॉमेडी स्केचेस को थोड़ा सा साइड करके फिर podcast करना?
भाई मेन रीज़न तो देखो टाइम के साथ चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंज हो गई। अगर स्केचेस की भी बात करें तो अगर हमारे फेलो क्रिएटर्स को आप देखो, हर्ष को देखो, स्वैगर को देखो, तो ये लोग एक अलग ही लेवल के प्रोडक्ट्स दे रहे हैं मार्केट में, प्रोडक्शन वाइज, और चीज़ें बहुत ज़्यादा आ रही हैं। साथ ही साथ ओटीटी से बहुत कंटेंट लोगों के लिए अवेलेबल हो गया, अच्छी वेब सीरीज़, अच्छे बॉलीवुड लेवल के काम, Netflix, Amazon Prime, even mini TV जैसे प्लेटफॉर्म जो फ्री में, एम एक्स प्लेयर जो फ्री में अवेलेबल है।
बराबर।
तो बहुत सारी चीज़ें जब देखने को हो गई लोगों के पास अच्छी, तो फिर थोड़ी सी ऑडियंस वहाँ पर शिफ्ट होने लगी। अब जो लोग तीस मिनट हमें दे रहे थे एक स्केच के लिए, तो लॉयल फ़ैन बेस तो ऑफ कोर्स भगवान की दुआ से कमाया ही है हमने, बट जो नई ऑडियंस थी वो नहीं आ रही थी यूट्यूब पे। ओवरऑल स्केच देखने वाली ऑडियंस, ऐसा हमें फील हुआ लोगों से बात करके भी, हमारे दोस्तों यारों से भी बात करके, हम खुद भी नहीं देखते यूट्यूब पे कोई लंबा स्केच, तो हमें समझ आया कि अगर यूट्यूब पे बने रहना है तो कंटेंट वाइज कुछ स्विच करना ज़रूरी है। और जैसे आपने कहा कि पैसों की बात, तो अच्छी प्रोडक्शन देने में अच्छा पैसा भी लगता है, अच्छा टाइम भी लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप तीन महीने लगाकर अगर आप एक प्रोजेक्ट बना रहे हो तो आपको उस तीन महीने कोई इनकम आएगी नहीं चैनल से, क्योंकि कोई वीडियो नहीं जा रही है। ऊपर से प्रोजेक्ट में वीडियो में पैसा लगेगा, और फिर जब वो वीडियो पब्लिश हो रही है तो क्या उस वीडियो से आपकी रिकवरी हो रही है, वो हमारी नहीं हो रही थी, उस लेवल के व्यूज़ नहीं आ रहे थे। तो हमें लगा कि एक रेगुलर कंटेंट देते रहना, एक कंसिस्टेंसी बना के चलने के लिए हमने एक ऐसा कंटेंट चूज़ करा जो हम हर संडे लेकर आ पाए।
मतलब जैसे अगर ट्रेंड चेंज करने की बात अगर हो रही है, जैसे एक टाइम था प्रैंक्स बहुत चलते थे, वो प्रैंकस्टर्स आज की डेट में नहीं चल पा रहे हैं।
सही बात।
अब वो ऑडियंस ही नहीं है देखने वाली। अगर उन प्रैंकस्टर्स ने स्विच करके एक टाइम पे कॉमेडी स्केचेस या किसी और एंटरटेनमेंट फील्ड में चले जाते, शायद वो यूट्यूब पे बने रहते।
हम्म।
अब हम कॉमेडी स्केचेस से स्विच इसलिए हो गए क्योंकि अभी सबको दिख रहा है भाई podcast बहुत चल रहा है, आपको भी पता है। तो फिर हमने कहा, हमने ऑडियंस जो बनाई है उसको मेंटेन करने के लिए कंटेंट तो डालना पड़ेगा, तो ट्रेंड के हिसाब से थोड़ा स्विच कर लेंगे, तो podcast वाली फील्ड में आ गए। और इसी में एंटरटेनमेंट रखते हैं अपने podcast में, हम ऐसे interview वाली फील या वो वाली फील नहीं रखते हैं। इनफैक्ट हम अपने गेस्ट को ही बोलते हैं भाई फिल्टर आउट मत करना, बिल, मतलब बिल्कुल रियल रहना,
सही बात। रॉ रहना एकदम।
हम्म।
एकदम रॉ। तो हमारा वही
तो अगर मैं ये पूछूं भाई कि स्केचेस वाले वीडियोस में कितने खर्चे हो जाते थे एक वीडियो बनाने में?
भाई
भाई देखो स्टार्टिंग में तो हमने ज़ीरो से भी करा है,
ज़ीरो से किया।
हाँ।
है ना, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार भी लगे हैं।
फ़ोन से भी करा है शूट।
फिर टाइम के साथ जब ये बात है अठारह उन्नीस की, पचास हज़ार, एक एक लाख भी लगे हैं। फिर अभी अगर मैं कोविड से को जस्ट पहले की बात करूँ, एक वीडियो पे चार चार लाख भी लगा है,
अच्छा।
हाँ।
तीन तीन लाख भी लगा है एक वीडियो पे।
ये भाई मैक्स है कि इतना तो हमारा लगा है मैक्स टू मैक्स वीडियो पे।
और भाई ये भी इसलिए हो गया था बिकॉज जो हमारे फेलो क्रिएटर जो साथ वाले लोग जो सेम फील्ड के कर रहे हैं, जैसे राउंड टू एली हो गया, हर्ष के जैसे इसने नाम लिया, तो भाई सब सब उन्होंने एक बेंचमार्क लगा दिया है, सेट कर दिया। अब हमें वो मैच करना है ऑडियंस को सेम लेवल पे एंटरटेन करने के लिए, तो वो करना तो पड़ेगा। तो इसलिए वो टाइम के साथ फिर पैसा लगता गया। अब ऐसा नहीं है कि पैसा लगाओगे कंटेंट गंदा कर दो या अगर कुछ व्यूज चाहिए तो पैसा ही लगाओ, बट एक वो करने के लिए ऑडियंस बिल्ड करिए, सेटिस्फाई करने के लिए हमें करना पड़ा।
हाँ, मैं ये कहूँगा ये हमारी गलती भी थी
हाँ,
हम्म।
स्विच करना।
कि हमने नहीं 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 कि देखा देखी में बजट लगाना
देखा देखी मैं
ओके।
या देखा देखी में कम्पीट करना, ये हमारे माइंड में ही था कि ऑडियंस ऐसा सोचेगी। बट जो आपके व्यूअर्स हैं या जो भी लोग अभी सीख रहे हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा, जो आपका कंपटीशन कर रहा है ज़रूरी नहीं आप वही करो और उससे बेहतर करो, उस वे उसी लाइन में जाओ, आप अपनी एक अलग तरीका भी ढूंढ सकते हो। क्योंकि हमने उस टाइम ये रियलाइज़ नहीं करा कि हम वही लोग हैं जो फ्री में ज़ीरो में भी हंसा देते लोगों को।
हाँ।
हम अब हमने फट्टे में टांग डाल ली थी, 20-20 मिनट का कंटेंट बना रहे थे, तो हमें मजबूरन एक लेवल अप जाना पड़ा। पर अगर हम वक्त रहते समझ जाते, वो भी वैसे कर कर के ही सीखता है इंसान, और मे बी ये होना ही था, अब अभी हम हमें podcast करने ही थे तो ये रास्ता बनता है।
हाँ।
बट अगर हम उस वक्त समझ जाए ना कि आप हमारी यूनिकनेस क्या है, लोग क्यों हमें फॉलो कर रहे हैं, और उस पर अगर फोकस करके अपना एक अलग तरीका बना ले, तो चीज़ें और स्मूथली और बेटर भी चल सकती हैं।
हाँ और उसमें ग्रोथ भी होती है इंसान
हाँ।
इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल भुवन बाम भाई ही है, वो देख लो, जहाँ पे जो बनाते थे अब भी वही क्रिएट करते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए।
की अगर वो उस चीज़ पे रहे।
तो ऐसा कुछ नहीं है कि उन्होंने प्रोडक्शन क्वालिटी बहुत तगड़ी कर दी तो
बराबर।
और उनके लिए वो उसी घर में जाते हैं, ऐसा नहीं किसी और घर में शूट कर दिया।
हाँ एक बार शायद किसी और घर में बना दिया था तो काफ़ी कमेंट्स आए थे कि भाई
हाँ हाँ। तो ये होता है ना ऑडियंस में जिस जिससे वो देखना स्टार्ट किया है जिस कंटेंट से, वो फील तो उनको चाहिए ही चाहिए।
चाहिए ही चाहिए बराबर। तो आप लोगों को लाइक स्विच करने में चैलेंजेस नहीं आए?
आए ना भाई।
क्या चैलेंजेस आए भाई?
भाई चैलेंजेस सबसे ज़्यादा तो माइंड में है, समझ रहे हो? जो सात साल तक एक काम करा है एक्टिंग, अब उसके उसको थोड़ा सा acting has taken a back seat now, अब हमको podcast करना है, एक अलग स्विच आ गया
हाँ।
और बहुत ही अलग हो जाएगा ये
मतलब, समझ रहे हो?
हाँ और
अलग हो अलग हो जाएगा
बहुत ही अलग।
स्टार्ट करने पहले से हमने सोचा सोचा था कि भाई हमारी इमेज ऐसी हो जाएगी, एज एक्टर नहीं रहेंगे या फिर हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी भी बहुत कम हो गई है वो वाली वीडियोस, हम नहीं बना रहे।
हाँ। और एक और चीज़ है ना जैसे आप जो एक्टिंग वाले वीडियोस कर रहे थे तो आपके भी मन में ऐसा होगा कि मेरे को आगे चल के एक्टर ही बनना है और फ़ेमस एक्टर होना है और ज़्यादा पॉपुलर होना है। बट इस साइड में podcast वाले साइड में एक, आपका एक रॉ वर्जन दिख रहा है एक रियल वर्जन दिख रहा है तो ये पर्सनालिटी मिक्स भी हो रही है।
हाँ हाँ हाँ। नहीं, एक ये भी होता है कि हमारा एक मतलब एक होता है ना कि तुम्हारा एक टाइम के लिए एक गोल होता है कि मुझे इतना बड़ा एक्टर बनना है, लेकिन टाइम के साथ फिर वो चेंज होता रहता है।
भाई इसमें ना।
तो हमारे साथ भी है कि चेंज हुए हमारे थोड़े गोल्स कि ठीक है एक्टर नहीं, अब ये चीज़ नहीं खुल गई है podcast वाली, और इसको बिजनेस वाइज ऐसे लेके जा सकते हैं।
ओके बराबर।
तो अभी हमारा बिजनेस वाइज ज़्यादा है थोड़ा माइंडसेट।
और एक चीज़ मतलब ये नहीं कह सकते कि हमने एक्टिंग क्विट कर दिया कुछ, बट ये podcast की जो जर्नी रही है सात आठ महीने की, इससे हमें ये भी समझ आ गया कि अब ऑडियंस को चाहिए तुम्हारी रॉनेस। जैसे व्लॉगर्स बहुत चल रहे हैं, फैमिली व्लॉगर्स चल रहे हैं, तो उनको ऑडियंस को तुम्हें रॉ देखना है, तो वो हम podcast पे कर रहे हैं।
बराबर।
एक्टिंग वाला बहुत सेटिस्फाई करने के लिए हम लोग अलग प्लेटफॉर्म पे कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे कर रहे हैं, फेसबुक पे हमने किया, तो यूट्यूब यूट्यूब इसका मतलब नहीं तुम यूट्यूब पे नहीं करो तुम एक्टर नहीं रहे, ऐसा नहीं है। तो खुद को सेटिस्फाई करने के लिए हम इंस्टाग्राम पे कंटेंट क्रिएट करते हैं, उधर वहाँ पे एक्टिंग करते
हाँ।
तो अगर जैसे देखो आ, मान के चलते हैं स्केचेस वर्सेस podcast किसमें आपको ज़्यादा मज़ा आ रहा है?
हैं।
भाई मज़ा तो
भाई
मज़ा तो भाई दोनों में ही है,
दोनों में
दोनों में ही है
दोनों में ही मज़ा है उसमें।
भाई अप, अपने लिए काम करने में मज़ा है
हाँ।
मज़ा है।
सबसे। मैं आपको सही जेन्युइन बात बताऊं, अपने लिए काम करना जिस पे अच्छा रिस्पॉन्स आए, चाहे वो स्केच हो चाहे वो podcast हो, हमें भाई दोनों में मज़ा आता है। podcast में भी लोगों को लगता है कि भाई ये बहुत आसान चीज़ है, इसमें है ही क्या, पर बात तो बैठ के बात ही तो करनी है।
हाँ, बैठ के बात ही तो करनी है, ऐसा नहीं होता।
प्लस ये होता है कि भाई कभी हमारे व्लॉग्स में अगर सेटअप देखा हो ऑडियंस ने कि पांच पांच कैमरा आ रहे हैं, वो एक वैसे
हाँ।
एग्जैक्टली आप लोग हर एक बंदे के लिए क्लोजअप कैमरा रखते हो।
बिजनेस वाइज भी। हाँ
हाँ
हाँ।
मैं अभी मैंने अभी खाली तीन कैमरास लगाए हैं क्योंकि फ़र्स्ट टाइम हमारे चैनल पे तीन गेस्ट एक साथ आ रहे हैं।
हाँ।
फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है।
हाँ।
इस दो तक तो हमने किया था बट
अच्छा,
हाँ।
तीन में थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है बट अभी हम ट्रैवल करते हैं तो अभी तीन से ज़्यादा कैमरा लेके चलना भी थोड़ा सा मुश्किल भी है।
हाँ।
तो भाई मज़ा सब में है।
मतलब कहने का मतलब है कि मज़ा आ रहा है और अगर भाई मज़ा नहीं आता ना इस काम में तो ये हम पिक ही नहीं करते podcast की फ़ील्ड समझ रहे हो?
हाँ हाँ।
मज़ा आ रहा है इसलिए कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं कह सकते कि एक्टिंग का अलग मज़ा था वो वो अब मज़ा नहीं है।
तो अगर आप लोग ऐसा भी कर सकते थे कि इस चैनल पे आप स्केचेस या फिर शॉर्ट वीडियोस डालते रहते और एक अलग चैनल podcast के लिए बना लें, ऐसा नहीं दिमाग में आया था?
भाई हम्म।
भाई स्टार्टिंग में ऐसा थॉट आया था बट स्टार्ट करने से पहले हमें लगा अगर हम स्टार्ट ही अपने दोस्तों के साथ कर रहे हैं जैसे हर्ष हमारा दोस्त है अब अगर हर्ष हमारे साथ प्लेटफॉर्म चाहिए अब सीधी सी बात है एक आर्टिस्ट है उसको दिखता है।
तो उनको भी एक प्लेटफॉर्म चाहिए, एक नंबर चाहिए हाँ।
अब ज़ीरो से अगर हम चैनल खड़ा करते तो अब वो एक रिस्पॉन्स पे हमको समझ नहीं आ रहा था कि अच्छा चलेगा या नहीं चलेगा।
हम्म गॉट it
हाँ। हाँ उस टाइम कुछ लोग मना कर सकते हैं कि हम छोटे चैनल पे नहीं आएँगे या नए चैनल पे ना आए।
तो फिर जो कि समझ में आता है सही चीज़ है भाई उतना नहीं
हाँ।
उनको भी ये फील होगा ना कि व्यूज़ जो आएँगे मेरे वजह से ही
है। हाँ हाँ
हाँ
आएँगे
सीधी सी बात है हाँ।
हाँ।
तो मेरे को कोई फ़ायदा नहीं है
ऑफ़ कोर्स
हाँ।
सही बात है।
वहाँ पे।
हाँ तो वो वाली बात।
करेक्ट करेक्ट बट भाई आप लोग आए तो उसके लिए शुक्रिया, धन्यवाद।
अरे भाई ऐसे मत करो।
अरे नहीं नहीं भाई आपका चैनल कोई छोटा चैनल थोड़ी है।
हाँ। हाँ भाई और क्या।
और भाई आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो तो आना ही।
भाई ये बात है ना कि जिन लोगों ने आपने इतने पहले स्टार्ट किया हमने इतने पहले स्टार्ट किया हमें पता है कि असली स्ट्रगल क्या है।
Thank you भाई। हम्म।
मतलब ऐसा नहीं हुआ कि एक रात में उठ गए या दो दिन में उठ गए।
अब भी कोई अगर सही बात, अब भी अगर कोई शुरू कर रहा है तो उसके सामने डेटा है, कौन क्या करके व्यूज़ लेके आ रहा है, कैसे किस कंटेंट पे व्यूज़ चल रहे हैं।
मेहनत करिए प्रॉपर। हाँ। हाँ। हाँ।
हम लोग जब शुरू किए थे तो हमें पता ही नहीं था भाई क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा,
हाँ।
बिल्कुल भाई।
तो एक चैलेंज तो था उस टाइम पे। अच्छा भाई अभी बिजनेस की बात करते हैं, जैसे बोला कि अभी हम लोग फोकस बिजनेस पे भी थोड़ा कर रहे हैं, तो आपका अभी बिजनेस मॉडल क्या है, कैसे कर रहे हो आप लोग कंटेंट क्रिएशन के थ्रू?
भाई बिजनेस मॉडल हमारा है तो कंटेंट के थ्रू ही बट फोकस जैसे मैं आपको बता रहा था एक रेगुलरिटी मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप रेगुलर वीडियोस डालो जो स्केचेस में कम पॉसिबल है।
हम्म।
podcast में इजी है थोड़ा तो बिजनेस वाइज हम ऐसे चल रहे हैं कि मेन चैनल पे रेगुलर कंटेंट अपलोड हो रहा है उसी की क्लिप्स हमारे क्लिप्स चैनल पे जा रही है।
Okay
जिस दिन podcast का सेटअप आ रहा है उस दिन दो से तीन पर्सनल podcast हम शूट कर लेते हैं। सिर्फ ऐसा ही नहीं कि हम गेस्ट के साथ ही podcast करते हैं, हम अपनी पर्सनल के कभी हम दुबई घूम कर आए वहाँ की बात कर ली, कभी हम आ, आ, कभी थाईलैंड घूम कर आए वहाँ, कभी कोई हमारा यार दोस्त दूसरी देश में पढ़ने गया था वहाँ के किस्से कहानियाँ।
हाँ। थाईलैंड गए थे थाईलैंड की।
तो सेकंड चैनल पे हमारे पर्सनल podcast आते हैं। इनफैक्ट हम अपने मेन चैनल पे भी अब हफ्ते के दो podcast कर रहे हैं।
ग्रेट।
हाँ।
उसके अलावा भाई फेसबुक पे हमारा हमारी टीम है जो उसके लिए अलग कंटेंट प्रोड्यूस करती है, उसमें हम नहीं आते, बट जैसी ऑडियंस फेसबुक पे है।
उसका क्या सीन है, क्योंकि मैंने फेसबुक पे चेक किया था तो उसमें आप लोग नहीं दिखाई देते, अलग एक्टर्स होते
हाँ भाई वह वो वाली बात है, जैसा प्लेटफॉर्म है, जैसा
और पोर्ट्रेट फॉर्म में बनती है वीडियोस,
हाँ।
प्लेटफॉर्म जैसी ऑडियंस उसको वैसा कंटेंट केटर करो, तो वो वाली चीज़ हम वहाँ पर फॉलो कर रहे हैं।
तो उस तरह के कंटेंट में आप इन्वेस्ट करते हो या फिर वो आपकी टीम शूट करती है?
वो हम इन्वेस्ट करते हैं भाई, उसमें हम
अच्छा।
हम्म।
स्क्रिप्टिंग में इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि हमने फेसबुक से ही शुरू करा है तो हमें पता है उस पर क्या कंटेंट चलेगा, उसकी स्क्रिप्टिंग हम साथ में करते हैं।
हम्म।
उसके लिए हमारी एक अलग टीम है जो शूट करती है, फिर हमारे एडिटर्स उसे एडिट करते हैं। हम हर एक वीडियो जाने से पहले देखते हैं, कैसे इसको और क्रिस्पी करा जाए, कैसे करा जाए।
लाइक प्रोडक्शन आपके स्टूडियो से होके जाता है वो।
हाँ।
बिल्कुल, तो वो हमारे रेगुलर है।
अभी मेन हमारी प्लेटफॉर्म बेस्ड ही है, जैसे फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, और इंस्टा पे जो ब्रांड डील्स आती हैं और यूट्यूब पे भी जो आ गई वो
हाँ।
बेसिकली बिजनेस वाइज हमने सोचा कि ब्रांड्स आज हैं कल नहीं है।
है। हाँ, तो प्लेटफॉर्म से ज़्यादा।
ब्रांड्स के लिए बहुत सारे क्रिएटर्स हैं जो कोई एक पर्टिकुलर बजट में कर दें,
हाँ। वो तो उनको ही पकड़ेंगे जो चल रहे हैं।
हाँ।
नहीं जो चल भी नहीं रहे ना उसी बजट में वो दस पकड़ सकते हैं, उसी बजट में वो एक पकड़
हाँ। बराबर, ये भी है।
हाँ।
सकते हैं। हमें नहीं पता वो हमारे लिए बैठे हैं, हमारे पास आएंगे नहीं आएंगे। तो हमने सोचा कंटेंट को प्लेटफॉर्म से डाल के जितना हो जाए उतना अच्छे से कर लें।
वही बढ़िया क्योंकि आजकल इतने ज़्यादा क्रिएटर्स आ रहे हैं मार्केट में कि मतलब आपकी कमी कोई भी पूरी कर देगा, और किसी का रेट कम है किसी का ज़्यादा है, ये तो चलता ही है मार्केट में।
सही बात हाँ। कर देगा।
लेकिन ये है कि प्लेटफॉर्म बेस्ड अगर आपकी इनकम है सेट तो वो ज़्यादा अच्छा है।
तो अभी तक जैसे मुझे जो समझ में आ रहा है कि भाई ने बोला कि जो प्लेटफॉर्म जिस तरह से रिएक्ट कर रहा है कंटेंट को लेके, हम वैसा ही कंटेंट बना रहे हैं।
हाँ, एग्जैक्टली।
राइट भाई? क्योंकि फेसबुक पे जिस तरह के कंटेंट चल रहे हैं हम वैसा प्रोड्यूस कर रहे हैं, और ये बहुत ही स्मार्ट मूव है एक कंटेंट
हाँ हाँ
हाँ, ये
क्रिएटर के लिए। तो इस बात पर गाइस लाइक हो जाए सबसे पहले तो, और सब्सक्राइब भी कर दो अगर यहाँ तक
हाँ।
ये तो भाई चीज़ ना देखनी चाहिए जो भी क्रिएटर है उसको कि एक प्लेटफॉर्म पे डिपेंड ना रहे, सारे प्लेटफॉर्म पे अपना फोकस रखे और हर जगह अलग अलग जिस तरीके का कंटेंट उस पर डलना चाहिए वो डाले, तो मतलब इनकम वाइज भी बेनिफिट होगा और चलेगी भी ज़्यादा वीडियोस।
आपने देख लिया तो। एग्जैक्टली। तो जैसे आपने सेम चैनल पे अपने जो कॉमेडी स्केचेस है उसने उसको भी आपने पोस्ट करके देखा, podcast भी पोस्ट करके देखा, तो रेवेन्यू किसमें ज़्यादा बनता है?
भाई सच बताऊं हमने रेवेन्यू ही नहीं देखा।
अगर खाली एड रेवेन्यू की बात करें तो।
मैं आपको सच बता रहा हूँ, हमने आज तक तीनों ने बैठ के अपने चैनल के एनालिटिक्स नहीं देखे। हमें ये नहीं पता हमारा आरपीएम क्या है, हमें नहीं पता एक पर्टिकुलर podcast से हमारा कितना रेवेन्यू।
स्टूडियो किसी और के पास लॉगिन है क्या?
नहीं हमारे पास ही है, बट हम कभी इन डेप्थ ही नहीं जाते भाई।
है हमारे पास, हम देखते नहीं है। हाँ, हम देखते नहीं है।
ये अब आदत कह लो या कभी नहीं गए भाई हम, मतलब ये एक ड्रॉबैक ही कह सकते हैं कि हमें कभी
मतलब मोटा मोटा देखा है, मोर लेस सेम ही है। ऐसा नहीं है कि अगर पचास मिनट का podcast जा रहा है और भाई बारह मिनट की वीडियो थी तो भाई podcast ज़्यादा बना रहा है, ऐसा नहीं है
हमने कभी देखा भी नहीं, सही बताओ।
हाँ।
भाई। पर्टिकुलर वीडियोस का देखा, मतलब मैं देख मैं देखता था, हाँ मैंने देखा है, ज़्यादा
मैंने तो नहीं देखा, तूने देखा हो तो।
हाँ।
फ़र्क नहीं है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है
और जैसे भाई ने बताया कि फेसबुक से ही आप लोगों ने शुरू किया, तो फेसबुक पे अभी कोई अगर शुरू कर रहा है तो कोई तीन अगर आप टिप्स बताना चाहें,
हाँ।
भाई। फेसबुक पे फ़िलहाल
एक एक टिप्स, एक एक टिप्स हर कोई एक बता दे,
फेसबुक की?
भाई फेसबुक पे फेसबुक पे पता है क्या हो रहा है अभी, अगर कोई नया बंदा ज्वाइन भी कर रहा है ना फेसबुक, तो प्लेटफॉर्म उसको एनेबल नहीं कर रहा तो टू मोनेटाइज हिज कंटेंट, platform he enable नहीं कर रहा, बहुत अनस्टेबल है।
हाँ भाई Facebook as a प्लेटफॉर्म बहुत अनस्टेबल है।
तो हम तो यही बोलते हैं,
मतलब फेसबुक पर आप ये नहीं लेके चल सकते कि लॉन्ग टर्म इनकम आपकी एक बन गई है अभी आती रहेगी, वो कभी भी आपका पेज रेड कर सकते हैं, कभी भी आपकी इनकम वहां से डिमोनेटाइजेशन हो सकती है।
कुछ भी हो सकता है। हाँ।
और फेसबुक और मतलब अगर किसी को स्टार्ट भी करना है तो हम तो ये बोलेंगे यूट्यूब से स्टार्ट करो, अपनी मेहनत अपना टाइम वहाँ पे दो इंस्टेड ऑफ फेसबुक।
हाँ।
यूट्यूब बहुत स्टेबल है यार,
ग्रेट भाई।
हाँ।
यूट्यूब बहुत बढ़िया, बहुत फ्लेक्सिबल है अपनी पेमेंट्स को लेकर, उनके एक यूट्यूब पार्टनर तुमको मिलता है, बढ़िया से तुम
हाँ।
तो एक नए क्रिएटर के लिए क्या सुझाव देना चाहेंगे अगर यूट्यूब पे शुरू कर रहे हैं तो?
कोऑर्डिनेट कर सकते हो। भाई अ, सबसे पहले तो अपना टैलेंट परखो कि तुम किस चीज़ में अच्छे हो। अगर कोई अगला बंदा कर रहा है भाई ये व्लॉगर है मैं व्लॉगिंग करता हूँ, ये गाड़ी दिखा रहा है मैं गाड़ी दिखाता हूँ, ऐसे मत करो।
हाँ।
अपना टैलेंट परख लो कि मैं इसमें अच्छा हूँ और मैं ये करने में मुझे मज़ा आएगा, और उसको एज अ पैशन चलाओ, ना कि अपनी जॉब छोड़ो या अपनी पढ़ाई छोड़ो और उसमें घुस जाओ।
हाँ। हाँ।
उसको साइड बाय साइड करो, इट विल टेक टाइम. एक टाइम के बाद वो तुम्हारा पैशन तुम्हारे प्रोफेशन में कुछ अपने आप हो जाएगा, तुम्हें पता नहीं चलेगा। तो पहले अपना टैलेंट परखो।
सही बात है भाई।
आप कुछ बोलना चाहेंगे इसमें?
वही भाई कि ट्रेंड के हिसाब से आ, मत चलो, क्योंकि आप अपना हाँ देखा कि देखी नहीं आजकल इसका ट्रेंड है तो ये कर लूँ, podcast का ट्रेंड है तो मैं podcast शुरू कर लूँ।
हाँ। देखा देखी में मत चलो।
कर लो, बल्कि सोचने से अच्छा कर लो, करके देख लो, है ना।
हाँ। हाँ।
और मतलब ये ऐसा कुछ फॉर्मूला नहीं होता कंटेंट का कि ये कर लूँ तो चल जाएगा, ये कर लूँ तो चल जाएगा। चलता बहुत अच्छा भी है, बहुत गंदा भी चल जाता है। अब लोग ढिंचैक पूजा को भी जानते हैं, लोग अरिजीत सिंह को भी जानते हैं, है ना।
सही बात। हाँ बराबर।
वो तो टोटल ऑडियंस पे डिपेंड है।
तो जानने वाले आपको जान लेंगे, पर बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, इतना भी मत सोचो, करो एक्शन ज़्यादा करो और ज़्यादा सोचो कम, पर जो करना है करो, रेगुलर रेगुलर रह के करो, बिना उम्मीद के कि पैसा पैसा जल्दी आ जाए, पैसे की उम्मीद में मत करो।
हाँ। हाँ। हाँ इजी मनी मत देखो।
वैसे कंटेंट क्रिएशन आप लोगों का फुल टाइम जॉब है, इसके अलावा और भी कुछ करते हो आप लोग?
हाँ भाई।
भाई जॉब ना हमारी लग गई थी लेकिन हम वहाँ गए नहीं कंटेंट क्रिएशन से पहले।
नहीं नहीं नहीं। हाँ
ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल नल्ले हैं और हमको सिर्फ हम सिर्फ हम ग्रेजुएट नहीं है।
दीपक की लग गई थी, हमारी भी लग चुकी थी, हम छह महीने हो गए थे हमें काम करते हुए।
अच्छा।
भाई हम काम अब यहाँ पे भी कॉर्पोरेट की तरह से करते हैं, बारह बजे सब आ जाते हैं और आठ बजे तक यहाँ पर रहते हैं रोज़, six days a week fixed है हमारा, सारी टीम हमारी आती है।
बढ़िया।
तो अभी अब अगर आपने नीचे भी देखा होगा, व्लॉग की एडिटिंग चल रही है, तीन podcast की एडिटिंग चल रही है, रिएक्शन वीडियो की एडिटिंग चल रही है।
हाँ।
तो हम ये हमारा फुल टाइम चीज़ है, हम सब बना रहे हैं
हाँ।
ग्रेट। तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि एक फुल टाइम क्रिएटर के लिए कितना बड़ा चैलेंज है ये कंटेंट क्रिएशन वाली जॉब को अगर देखें तो?
भाई।
ये कंटेंट क्रिएशन फुल टाइम करना।
फुल टाइम, हाँ फुल टाइम, हाँ।
भाई अगर तुम्हें प्यार है इस चीज से तो तुम कर लोगे, तुम्हें ऐसा नहीं है कि तुम्हें यार लगेगा यार मैं क्या कर रहा हूँ तो हो ही नहीं पा रहा।
हाँ
नहीं, एक और चीज़ जैसे माइंड में आता ना, आपने pivot कर लिया सही समय पे, आपको लगा कि यार मुझे अब podcast हम करते हैं, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि एक टाइम पे जब मैं कर रहा था तो मैंने अलग अलग चैनल्स बना लिया था, जो मुझे लग रहा था ये करना चाहिए इसको मैं कर ले रहा था, फिर जो उसमें अच्छा चला मैंने उसको कंटिन्यू कर लिया, बट मैंने सेम चैनल पे एक्सपेरिमेंट नहीं किया कि उसी चैनल पे एक्सपेरिमेंट करके देखते क्या होता है, क्योंकि मेरे को एक डर था कि एक्सपेरिमेंट अगर फेल हो गया तो जो मैं पहले कर रहा था थोड़ा वो तो भी चला जाएगा।
हाँ। हम्म। हाँ। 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 हाँ।
तो वो एक चैलेंज जैसे मेरे साथ हुआ था ऐसा।
और कभी कभी क्या होता है कि अच्छा खासा रेवेन्यू बन रहा है जैसे आपने तो बोला कि मैं तो देखता ही नहीं हूँ तो वो अलग बात है बट कभी कभी होता है कि रेवेन्यू अप हुआ है छः महीना सात महीना अच्छा चला फिर कभी डाउन हो जाता है तो ऐसा कुछ होता है?
हाँ। हाँ।
भाई बहुत होता है भाई, अभी
भाई होता है, डाउन तो चला जाता है।
तो क्या कैसे उस, उस, उससे ओवरकम कैसे करते हैं आप लोग?
तो जैसे ब्रांड्स ही नहीं है। भाई देखो, मैं आपको एक जेन्युइन बात बताता हूँ, जब कोई काम पैसे के लिए करता है ना तो वो फिर निराश बहुत जल्दी होता है। ये बात फैक्ट है, ये बात हज़ारों जगह हमने भी सुनी है और ये बात ना सच है। तो मैं आपको सच बताऊँ, अब हमारी एज आ गई, हम भी घर के ऐसे अट्ठाईस अट्ठाईस सत्ताईस साल के हो गए कि अब हमें एक स्टेबल इनकम चाहिए।
हम्म।
बट हम तीनों के माइंड में ये है, अगर इस काम से ज़ीरो भी पैसा आ रहा हो ना तो भी हम ये काम करेंगे। क्यों? क्योंकि एक तो अपने लिए काम करते हैं, दोस्तों के साथ काम करते हैं, काम का कोई प्रेशर नहीं लेते हम अपने ऊपर कि हमारे लिए प्रेशर नहीं है।
बराबर।
हम्म।
भगवान ने चाहने वाले सपोर्टर्स बहुत दिए हैं, कोई कहता है आप काम अच्छा कर रहे हो, वो ज़्यादा खुशी है हमें। तो जब पैसा इस मेन एस्पेक्ट नहीं होती ना काम की, तो काम तो रिस्क आपको लगता नहीं है ज़्यादा। क्यों? क्योंकि हम कंटेंट से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हम ये नहीं सोच रहे कि यार हम भूखे मर जाएंगे, हम कपड़े कैसे पहनेंगे, हमने लाइफस्टाइल इतना तगड़ा बना लिया वो मेंटेन कैसे करेंगे, वो नहीं सोच रहे।
हाँ। हाँ।
हम कंटेंट पे फोकस करें कि चल यार ये कंटेंट नहीं चला तो क्या हुआ, कुछ और कंटेंट बना लेंगे।
हाँ।
ओके अभी इन हाउस कितने लोग हैं आपके साथ टीम में?
भाई हैं दस ग्यारह लोग हैं।
दस ग्यारह लोगों की टीम है हमारे पास, पाँच छः तो उसमें से एडिटर्स ही हैं।
फिर तो सोचना पड़ेगा ना पैसे का भाई।
भाई अब वही मैं कह रहा हूँ, वो तो सोच रहे हैं। अब हमारा पेरोल है तीन चार लाख रुपए तो महीने का खर्चा खर्चा है, उसके ऊपर हम तीन पार्टनर्स हैं, जो आता है वो तीन में बंटता है।
हम्म।
उसके ऊपर आपको कुछ ऐसा भी कर अर्निंग का सेक्शन चाहिए जो आप इन्वेस्ट कर पाओ। और कभी कभी और आप देख रहे हो आजकल ब्रांड्स गायब है, बट फिर भी
हम्म। कोई कोई कंपनी आपको मैनेज कर दे कोई एजेंसी?
नहीं भाई।
भाई हम ऑन पेपर्स नहीं है किसी के साथ,
नहीं अभी कोई नहीं कर रही।
अच्छा।
बट भाईचारा सबके साथ है, सबके साथ जो काम लिया है।
सुनने में आ रहा है कि यूएस में जो रिसेशन आया है उसके बाद से थोड़ा सा डाउनफॉल आया है इसमें
हाँ भाई
बिल्कुल आया भाई, बिल्कुल आया,
हाँ
स्पॉन्सर वाले में।
भाई बिल्कुल है।
बिल्कुल आया।
जितने भी चाइनीज़ ब्रांड्स थी वो तो अब है ही नहीं फील्ड में,
हाँ
हम्म।
जा ही चुकी हैं।
फेसबुक ने भाई अपने कितने सारे एम्प्लॉयज निकाल दिए उस चीज़ की वजह से।
हाँ अभी अमेज़न ने निकाले हर हाँ
अब फिर
हाँ हर कोई सारी
सब
निकाल रही है फेसबुक दस ग्यारह
कंपनीज
सबने निकाल रहे हैं
हज़ार लोग।
निकाल रही
गूगल ने निकाला माइक्रोसॉफ्ट
हाँ
तो ये तो भाई ओवरऑल इम्पैक्ट तो आया ही है, सब पे ही आएगा।
ने निकाला। हम्म।
बहुत आया भाई।
लेकिन ये है कि भाई आपको अगर आया भी है ना कोई कुछ आ रहा है कि इस महीने अगर कम पैसे आ रहे हैं, लेकिन तुम्हारे तुम्हें एडजस्ट करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि ठीक है मैं इतने फंड्स भी आ रहे हैं तो मैं इसमें अपने आप को मैनेज कर लूँ कैसे भी,
और जो सही बात।
भाई हमें अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है, अगर हमारे पास एक भी रुपया नहीं है ना तो हम वो लोग हैं जिन्होंने फ्री में वीडियोस बनाई है एक टाइम पे, और इंस्टाग्राम रील पे भी हम बिना कुछ इन्वेस्टमेंट के रोज़ वीडियो बनाते हैं जो मिलियंस में लोग देखते हैं, तो कुछ ना कुछ तो हम कर ही
काम निकलना चाहिए। हाँ।
तो इंस्टाग्राम को मोनेटाइज किया हुआ है आप लोगों ने?
लेंगे भाई। हाँ वहाँ ब्रांड्स आते हैं
ब्रांड्स के
इन टर्म्स ऑफ ब्रांड्स है।
वैसे, प्लेटफॉर्म तो अभी
एक एक रील्स बोनस करके आता है आप लोगों को किसी को
नहीं
हाँ वो नहीं मिला
मिला?
यार उसमें नहीं था यार
यार हमें,
वो हमें आज तक नहीं मिला भाई वहाँ पे।
भाई, उसमें हमारे लड़के थे जो नीचे हमारे साथ काम करते उनका हो गया
हाँ।
हमारा नहीं हुआ था।
इनेबल, हमारा नहीं हुआ।
हाँ
हमने कहा ये क्या भाई?
किसी किसी को मिला। वो वो भी सुनने में आ रहा है
हाँ
हाँ अभी तो वो आ रहा था कि पूरा इंस्टाग्राम ही मोनेटाइज हो जाएगा, पर वो भी नहीं हुआ।
कि बंद हो रहा है। हाँ मोनेटाइज होगा।
लेकिन अभी ये है कि ब्रांड जो आ रही है उस पर वो हम कर रहे हैं जो।
हाँ। आप लोगों ने बताया कि अलग अलग प्लेटफॉर्म पे हम कंटेंट को डालते हैं।
हाँ।
तो कौन कौन से प्लेटफॉर्म वो हैं जहाँ पे आप लोग पोस्ट करते हो और पैसे जहाँ कहाँ कहाँ से आ रहे
भाई, जो आपको पता है वही है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पे।
हैं? ऑडियंस को बता दीजिए ज़रा उनको समझ में आए कि कंटेंट
अच्छा
हाँ।
क्रिएशन हम अलग अलग प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं।
गाइज मैं आपको बता दूं, हम डालते हैं यूट्यूब पे हमारे हैं रियल हिट, उसके अलावा रियल टॉक क्लिप्स हमारा चैनल है जिस पे podcast की क्लिप्स और हमारे पर्सनल podcast जाते हैं। रियल टॉक शॉर्ट्स पर उस पर अभी 800 सब्सक्राइबर्स हैं। मतलब उस पर भी एक स्ट्रगल ये है कि हमारे जो podcast के शॉर्ट्स होते हैं वो दूसरे इतने चैनल्स पे डल जाते हैं कि जब हम अपने
वो वायरल हो जाते हैं।
हाँ।
पे डालते हैं ना तो उसको रीच ही नहीं मिलती, क्योंकि आजकल लोग इतने स्मार्ट बैठे फटाफट फटाफट एडिट करके
चलता ही नहीं है। हाँ।
और शॉर्ट्स पे तो कोई कॉपीराइट तो का सीन है नहीं।
डाल देते हैं।
और उन्हें पता है कैसे एडिट करना है, कैसे हिट होगा, उस तरीके से ही एडिट करते हैं।
हाँ। अपार्ट फ्रॉम दैट तो क्लिप्स और रियल हिट से तो यूट्यूब की मोनेटाइजेशन है वो ही है। रियल इंस्टाग्राम पे रियल हिट पे हम ब्रांड डील्स के थ्रू काम करते हैं, और रियल हिट टॉक्स हमारा जो है वो इंस्टाग्राम पे podcast की क्लिप्स का चैनल है, उस पे अभी तक कुछ ब्रांड डील आई नहीं है।
हाँ।
उसके अलावा फेसबुक podcast में भाई हम जानबूझ के करते भी नहीं, to be very honest, brands involve, क्योंकि अब आर्टिस्ट आ रहे हैं अच्छे लेवल के और आप उनको उनका शेयर ना दो या उन्हें इन्फॉर्म ना करो, है ना,
podcast में अभी कोई नहीं आया। हम्म। बराबर। तो इस वीडियो में अगर कोई हमें मिला तो कर सकते हैं।
तो आप हमें हमारा शेयर दे देना।
ठीक है वो आपस की बातचीत है <laughs>
हाँ। नहीं मिल जाए तो बहुत बढ़िया है, और क्या।
नहीं मिल जाए तो करो भाई, हमको हमारी तरफ से कोई
हाँ हमें कोई दिक्कत
कोई
दिक्कत नहीं है
अभी
दिक्कत
नहीं है।
यार,
हम लोग का भी ठंडा पड़ा हुआ है लाइक
नहीं भाई।
सारे भाई
लास्ट चार पाँच महीनों से नहीं आ रहे ब्रांड।
नहीं नहीं आप करो यार, पिचिंग मारो फुल ऑन।
करो भाई करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। पर वैसे मैं आपको बता रहा था कि हमने एक ही में ब्रांड करा था podcast में, वो भी आर्टिस्ट से पूछ के करा था।
हम्म।
अदरवाइज जब जब हम ब्रांड को पिच करते हैं ना, वही वाली बात है, जब हम ब्रांड हमसे पूछता है ये ये ब्रांड है, तो हम बताते हैं भाई हम हैं और हमारे साथ ये आर्टिस्ट है, तो जो हम उनको बजट भेजते हैं, फिर वही चीज़ होती है कि इतने बजट में तो यार हम और लोगों से काम कर
अच्छा। हाँ कोई और देख लेंगे
हाँ।
लें, बट हमारे लिए अनफेयर है ना यार कि मतलब अगर सामने कोई आ रहा है जिसके नाम के व्यूज़ आएंगे, जिससे ब्रांड को बहुत फ़ायदा होगा, तो दोनों आर्टिस्ट को मिल जाए।
ऐसा वैसा।
हम्म।
हम्म। तो कोई ऐसा मोमेंट आप बताना चाहेंगे? लाइक अभी podcast में ही आपने बहुत सारे गेस्ट को आपने फीचर किया है तो सबसे अच्छा किसके साथ लगा होगा?
भाई ऐसे तो बहुत है यार, ऐसा नहीं है कोई एक पर्टिकुलर बहुत अच्छा है, सही जेन्युइनली बहुत है
हाँ
हाँ।
यार।
यहाँ
बता दीजिए ये वाला एडिट कर देंगे।
एक बता देना, एक कोई तेरा फेवरेट हो।
भाई यार थोड़ा सोचना पड़ेगा कि बहुत तगड़ा फेवरेट कौन है।
अच्छा कोई एक मैंने वीडियो देखा था आप लोगों का जिसमें आप लोग बता रहे थे कि किसी गेस्ट को आपने रीच आउट किया था तो पैसे उसे मांग रहे थे
उस पे तो हमने अभी क्लैरिफाई
अरे
उसमें तो चल रही है कंट्रोवर्सी।
करके वीडियो भी बना दी।
हाँ।
हाँ उस पे वीडियो बना दी।
कंट्रोवर्सी चल रही है।
कंट्रोवर्सी मतलब ये जो न्यूज़ वाले चैनल्स होते हैं
आ,
हाँ।
ये अपने एंड से डाल देते हैं, मतलब ऐसा ही हुआ कि पुनीत सुपरस्टार की आप बात कर रहे हो, उनसे किसी podcast में पूछा कि रियल हिट वालों ने ऐसा ऐसा कहा है। अब रील वो इतनी ज़्यादा कट कट के वायरल हो रखी है जगह जगह कि उन्हें भी पता ही था कि मैं मेरे बारे में बात हुई, तो उन्होंने अपने तरफ से कहा कि भाई आ, मेरे को पता नहीं था कौन बात कर रहा है, मेरे पास इतने मैसेजेस आते हैं। और हमारा भी मुद्दा ये नहीं था कि उन्होंने पैसे क्यों मांगे, हमारा मुद्दा ये नहीं था कि उन्होंने पैसे क्यों मांगे।
हम्म।
पैसे मांगना सही है भाई, आप कहीं अपना टाइम दोगे तो पैसे मांगो, कोई दिक्कत नहीं है।
सही बात।
मतलब उनको हमने podcast में बुलाने के लिए अप्रोच किया था, इसलिए उन्होंने आगे से पैसे मांगे, ये वाला सीन है।
अप्रोच किया था, हाँ, तो उसको भी हम गलत नहीं कह रहे। लोग सोच रहे हैं पैसे मांग लिए तो ये बात गलत हो गई, वो बात नहीं है।
तो गलत हो गया अच्छा हाँ।
बात है कि तू तू मैं मैं हो गई थी हमारी टीममेट से उनकी, उन्हें लगा कोई फेक बात कर रहा है, उन्होंने कहा पाँच हज़ार दो तो मैं फ़ोन उठाऊंगा।
हाँ।
हमें हमारे टीममेट को लगा कि भाई किसी गलत अकाउंट में ना चले जाए, कौन है, क्या
हाँ पता तो
सही बात।
स्कैम ना हो रहा हो।
चले किसके अकाउंट में जा रहे हैं।
तो उन्होंने दो सवाल ज़्यादा पूछ लिए कि भाई आप पुनीत सुपरस्टार ही हो, एक बार फ़ोन उठा लो, वीडियो कॉल कर लो, एक बार बात हो जाए, कहाँ जा रहे हैं पैसे, क्या हो रहा है।
हाँ।
तो इतने में वो हो गई, तो वो जो भी था,
हाँ।
ओके।
हाँ वो हमने क्लैरिफाई भी कर दिया वीडियो में, तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो यार चलती रहती।
हाँ।
तो भाई जैसे आप लोगों को लाइक काफ़ी टाइम हो गया यूट्यूब में आठ साल हो गए तो क्या लगता है फ्यूचर इसका कैसा रहने वाला है क्रिएटर इकोनॉमी?
भाई अभी तो फ़िलहाल क्रिएटर्स का दौर आया है, ठीक है, मैं तो ये बोलूँगा अभी ये खींचेगा बढ़िया तीन चार साल तक और ज़्यादा जाएगा।
हम्म।
फिर पाँच से छः साल बाद मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि डाउनफॉल आएगा।
भाई मुझे नहीं लगता कभी डाउनफॉल आएगा।
डाउनफॉल
डाउनफॉल इन द सेंस मैं अगर बात करूं एज अ प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म की ही इंस्टाग्राम या यूट्यूब, आप देख रहे हो टिकटॉक इंडिया से गायब हो चुका है।
हम्म।
एक बार को बूम था वो, और यूएस में टिकटॉक ने यूट्यूब को टेक ओवर कर लिया इन टर्म्स ऑफ डाउनलोड्स, समझ रहे हो। तो इंडिया में तो टिकटॉक हैज गॉन ना, तो भाई you never know कि कब क्या हो जाए,
बराबर।
लेकिन वो है कि कोई कुछ जाएगा तो नया प्लेटफॉर्म आएगा।
कुछ तो
आ जाएगा, वो
पर जो
आएगा हाँ।
वाली चीज़ है
ये है जो ये है ना कि जो शॉर्ट कंटेंट जो देख रहे हैं लोग इंस्टा पे, टिकटॉक पे जो देखते थे और जो यूट्यूब पे भी देखने लग गए हैं, तो शॉर्ट कंटेंट का मुझे ऐसा लगता है कि ज़माना रहेगा।
अच्छा।
पर जो लॉन्ग टर्म जो वीडियोस लोग यूट्यूब पे देखते थे वो मेरे ख्याल से शिफ्ट होके जो ओटीटी जो तुम्हारे प्लेटफॉर्म्स है उन्हीं पे लोग ज़्यादा देखेंगे।
उस पे चले गए।
यूट्यूब पे लोग वैल्यू वैल्यू वाला कंटेंट ज़्यादा देखेंगे कि जैसे podcast अब देखने लग गए हैं।
हाँ या फिर how to वाले वीडियोस देख रहे हैं।
और अभी तो स्टार्ट हुआ है podcast, अभी और आगे जाके बढ़ेगा, तो ये वाला कंटेंट ज़्यादा देखेंगे, मतलब ये छपरीपना थोड़ा कम हो जाएगा यूट्यूब पे।
कहने का मतलब क्रिएटर्स को तैयार रहना है। अगर कि अगर ये प्लेटफॉर्म गया तो रोना नहीं है किसी और प्लेटफॉर्म पे अपनी जगह बनानी है देखना है कहाँ पे क्या चल रहा है।
हाँ। हाँ भाई ये तो हमेशा से अडेप्ट करने की क्वालिटी ना
हम्म।
भाई। ट्रेंड तो चेंज होगा
होनी चाहिए। हो सकता है कि podcast भी थोड़े टाइम के लिए चल, थोड़े टाइम तक चले, फिर ना चले, फिर कुछ और बनाना हो तो हमें भी अडेप्ट करना
ना चल।
भाई।
पड़ेगा।
कहने का मतलब है जैसे एक टाइम पे टीवी था, किसी ने सोचा भी नहीं था कि टेलीविजन बंद हो जाएगा, अब बंद हो गया, अब हाथ में टेलीविजन आ गया,
बट अगर देखा जाए तो
भाई बॉलीवुड नहीं चल रहा, बॉलीवुड की मूवीज नहीं चल रही, नहीं जा रहे लोग
फोन आ गया।
क्या बोलना चाहोगे आप इस पे?
देखने।
क्योंकि बहुत सारे क्रिएटर्स जो एक्टिंग वाली वीडियोस बनाते थे उनका ड्रीम होता था कि हम भी बॉलीवुड में जाएँगे।
हाँ। हाँ
तो अभी आप किस तरह से देखते हो? आप लोगों का ड्रीम है बॉलीवुड?
भाई अभी देखो फिलहाल तो मैं यही कहूँगा वो बेकार चीज बना रहे हैं, जो भी बना रहे हैं टट्टी बना रहे हैं, मैं तो सीधा ही कहूँगा। लेकिन ये है कि भाई अपने लिए
तो बॉलीवुड का हिस्सा बनना चाहते हो इन फ्यूचर?
भाई आ, अगर बॉलीवुड का हिस्से बनने की बात है, ऐसा नहीं है बॉलीवुड का हिस्सा बनना है, अच्छे लोगों के साथ काम करना है, ये वाली चीज़ है। बीट फ्रॉम बॉलीवुड, टॉलीवुड, कहीं से भी हो, समझ रहे हो, अच्छे लोगों के साथ काम करना है।
हम्म।
अब ऐसा कोई पर्टिकुलर मैं उसको वो नहीं करूँगा कि बॉलीवुड में काम।
भाई काम तो करना ही है उन लोगों के साथ, बस ये है कि थोड़ा जो साउथ ने जो कर लिया वो बॉलीवुड नहीं कर पा रहा ना अभी, तो अपना लेवल अप हो उनका तो तब जो तब जाके सर्वाइव कर सकता है, वरना तो फिर बट हाँ।
बराबर। सही बात। करेक्ट भाई। चलो ठीक है, वैसे आ, मैं काफ़ी बातें हैं लेकिन मैं ज़्यादातर इस वीडियो को उस पॉइंट ऑफ व्यू से रखना चाहता हूँ कि किसी क्रिएटर, कोई क्रिएटर देख रहा है तो उसको थोड़ी सी हेल्प मिले। आ, कोई नया क्रिएटर अगर podcast करना चाह रहा है, जैसे आपका तो एक एक ऑडियंस बेस आपके पास था थोड़ा बहुत, लेकिन कोई अगर स्क्रैच से एकदम करना चाहता है तो कैसे करेगा?
हम्म। हाँ।
भाई ये हम बताना चाहते हैं, इसलिए हम एक कोर्स भी लेकर आने, आने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
बट uh, नहीं भाई देखो uh, वही जैसे दीपक ने कहा कि यार पहले ना स्किल पहचानो। अगर आप में है, अगर आप, आप मतलब आप इंसान को ना अपने अंदर पता होती है क्या चीज़ें हैं, तो अगर अभी आप भी यहाँ बैठे हुए हम भी किसी के साथ बैठते हैं ना, तो उन्हें ऐसा लगता है कि आ, हम यार पहले कभी मिले, ऐसा लग नहीं रहा फर्स्ट टाइम मिले, जब हम किसी दोस्त यार के साथ भी बैठते हैं।
हाँ। हम्म।
तो ये हमारी क्वालिटी थी कि हम जल्दी जेलअप हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमने सोचा podcast एक अच्छी चीज़ रहेगी कि हमें बातें करने का शौक है, हम ऐसी वाइब बना लेते हैं, हमें पता है तो कोई गेस्ट भी आएगा तो कंफर्टेबल हो जाएगा।
हम्म।
तब जाके हमने सोचा कि हाँ podcast एक सही चीज़ है। अगर आप बैठे हो, आप interview कर रहे हो, cut to cut question, cut to cut question की जस्ट यार बस ठीक है, तो यूज़र इतना या व्यूअर इतना पागल नहीं है, वो उसी सेलेब का या उसी का कंटेंट दस जगह देख लेगा।
इंटरेस्ट नहीं लेगा। हाँ।
पर आप में क्या क्वालिटी है कि आप उनसे बातें निकलवा पाओ
हम्म।
सही बात।
जो वो अपने चैनल पे नहीं बता रहे। तो फिर अगर आप में वो क्वालिटी है तो बिल्कुल आप बेसिक कैमरा से भी शुरू कर सकते हो, और यूट्यूब तो प्लेटफॉर्म सबके लिए खुला है ही।
ज़्यादातर जो नए लोग हैं
बस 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 शुभम, हमें इसका कोर्स भी लाना है पूरा अभी और ज़्यादा।
हाँ। कोर्स में आपको हर डिटेल मिलेगी वैसे, जो भी जनता
हाँ।
प्रोमो promo code Satish K videos use कर लेना गाइस, थोड़ा
देख रही है, मतलब detail to detail.
हाँ।
डिस्काउंट हो जाएगा। लेकिन भाई जैसे ज़्यादातर जो न्यू न्यू लोग हैं उनको ये चैलेंज तो आएगा, कैसे रीच आउट कैसे करना है, आप क्या टिप देना चाहोगे?
भाई रीच आउट देखो, हम ऑनेस्टली मेल्स के थ्रू बहुत रीच आउट करते हैं लोगों को, ईमेल करते हैं, हम कोई शर्म नहीं करते कि यार हम इतने नोन फेस होके सब हमें जाने, ऐसा ज़रूरी नहीं है, है ना। इंस्टाग्राम पे क्योंकि एक वेरीफाइड अकाउंट है तो एडेड एडवांटेज है कि ब्लू टिक से मैसेज जा रहा है, बट फिर भी बहुत लोग रिवर्ट नहीं करते, ये बात भी
बराबर।
हाँ।
फैक्ट है। तो शर्म तो भूलनी पड़ेगी। और इनिशियली आप अपने मतलब देखो भाई, हम ऐसे भी लोगों के साथ अपने स्टाफ के साथ बैठ के भी वीडियोस बनाते हैं जो चार चार लाख व्यूज़ ले आती है, हम सेलिब्रिटीज़ के साथ वीडियो बनाते हैं जो दो दो लाख पे ही अटक जाती है।
हम्म।
तो बात यह है आप वैल्यू क्या दे रहे हो, आप कंटेंट क्या दे रहे हो। तो अपने आसपास के लोगों के साथ ऑब्जर्व करते रहो कि भाई आसपास कौन बढ़िया है, किसके पास कंटेंट है, कोई डॉक्टर है जो हेल्थ की बातें करता है, डॉक्टर कोई फैमिली में है, कोई लॉयर है जो फैमिली में है। अपनी फैमिली से शुरू करो, जिसने कुछ बढ़िया अचीव कर लिया, अपने दोस्त यारों से शुरू करो। एक बार ऑडियंस बनेगी, ऑडियंस देख के फिर बड़े लोग भी आएंगे, क्रिएटर्स भी आएंगे, सब आएंगे।
हम्म।
तो ऐसा वेट मत करो कि भाई कोई बड़ा फेस आए उससे चैनल शुरू करूं, नहीं आएगा। हमने भी अपने चैनल पे सबसे पहले जो दोस्त लाने थे, हमने भी मेन चैनल पिच करा, तब लोग आए। नया करते तो हमारे पे भी नहीं आते, सीधी सी बात है।
मतलब बॉटम लाइन है कि बस ये कोशिश करो कि तुम्हारे कंटेंट से ना कुछ वैल्यू जा रही है ऑडियंस पे।
वैल्यू क्या दे रहे हो आप?
हाँ।
आप हाँ,
अगर तुमने ये थिन लाइन पकड़ ली ना तो ऑडियंस तुम्हें प्यार करेगी कि तुम उसे कुछ दे भी रहे हो।
हम्म।
दोस्त यारों के साथ शुरू कर लो, कुछ ऐसी बड़ी बात नहीं है।
हाँ।
ओके तो भाई अभी podcast करते करते अभी कुछ और दिमाग में आ रहा है कि कुछ और साइड में अपन करेंगे आगे?
भाई सबसे पहले तो यही जो भी बताया हमने, कोर्स वाली चीज़ प्लान कर रहे हैं।
कोर्स वाली चीज़ें एक प्लान कर रहे हैं,
सही में कोर्स आ रहा है?
हाँ।
हाँ मतलब हम हम प्लान कर रहे हैं कि अपनी ऑडियंस के लिए एक वैल्यूएबल,
हाँ प्लान कर रहे हैं।
मैं तो ऐसे मजाक में ले रहा था भाई।
नहीं नहीं
भाई नहीं नहीं मजाक सिर्फ वीडियोस में होगा, podcast में हम सीरियसली बात करते हैं।
नहीं नहीं, सही में पॉडकास्टिंग से रिलेटेड आ रहा है। हाँ।
भाई, मतलब उसका भी मेन रीजन ये है कि यार अगर मतलब दोस्त लोग हमसे भाई भाई करके कनेक्ट होते हैं, अगर हम किसी भी तरह उनके काम आ सकें
सही बात।
हाँ।
और सिर्फ उन मतलब बताने को हम वैसे ही बता दे फ्री में, बट एक वैल्यू फिर जिसे चाहिए उसे ही मिले ना।
हाँ।
हर किसी को नहीं शुरू करना podcast,
और कोई पैसे दे के देख रहा है तो वो सीरियसली देखेगा कि भाई मेरे
देखेगा।
और हम भी उसके लिए मेहनत करेंगे ना,
पैसे गए हैं, मेरा टाइम जा रहा है, तो मैं अच्छे से सीखूं और करूं फिर।
और हम भी उसके लिए मेहनत करेंगे ना यार कि मतलब फ्री में तो हम बता ही सकते हैं, सब हमारी ऑडियंस है, पर सबको उस चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
तो फिर इसलिए वो कोर्स वाली चीज़ हम प्लान कर रहे हैं। उसके अलावा कंटेंट वाइज तो भाई अभी तक जो मेंटेन करके चल रहे
वेब सीरीज वगैरह नहीं सोचा आपने?
भाई अभी तो
भाई, वही बजट
बजट वाली
यही है।
वाली चीज़
बात। अगर
हाँ।
और मेन ध्यान अभी इधर है।
ब्रांड्स आ गए, ब्रांड्स आ गए तो
भाई ब्रांड्स आ गए तो करेंगे।
बिल्कुल पॉसिबल है भाई, हम तो चाहते हैं।
हाँ।
थैंक यू भाई, थैंक यू सो मच, बहुत
Thank you भाई,
Thank you so much brother,
अच्छा लगा आप लोगों से
thank you,
मज़ा आया आपसे
बात करके।
thank you.
भाई
बात करके भाई।
Thank you जी,
पहुंच पा रहा हूं मैं। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा, क्योंकि मैंने कोशिश करी है कि भाई लोगों से हम थोड़ा इनकी स्टोरी पे ना बात करके हम थोड़ा अलग बात करें, लाइक इनका बिजनेस कैसे कर रहे हैं, लाइक एक कंटेंट क्रिएशन के लाइफ में बहुत चैलेंजेस आते हैं, लाइक कभी आपको pivot करना पड़ सकता है, आप जिस निश में कर रहे हो आपको लग रहा है कि यार मुझे कुछ और भी ट्राई करना चाहिए, तो भाई लोगों ने काफ़ी अच्छे से इस चीज़ में सफलता पाई है और उनको अच्छे से आप लोगों को समझाया कि भाई हमने कैसे किया।
हाँ।
तो थैंक यू सो मच आप तीनों लोगों
Thank you
Thank
को बहुत बहुत
Satish
thank you
you भाई, thank
भाई।
भाई, thank you.
धन्यवाद, शुक्रिया।
you, thank you भाई।
तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर करना और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करना, और यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख लिया तो सब्सक्राइब भी करना क्योंकि बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए आप जहां भी रहो मचाते रहो।
मचाते रहो।